हेलो दोस्तों आप दख रहे हैं आपका अपना साइट एक विजन यूटुब हिंदी चैनल मैं हूं संजे स्वागत करता हूं आप सभी का दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वाइरलेस कीबोर्ड एंड माउस के बारे में काफी सारे कमेंट आ रहे थे कि वाइरलेस कीबोर्ड माउस के बारे में भी बताईए तो इसी के जबाब में ये वीडियो बना रहा हूं तो इस वीडियो को लाश तक देखते रहिए जिसके अंदर हम बात करेंगे completely जो भी success keyboard and mouse है wireless के अंदर वो keyboard mouse में लेकर के आया हुआ इस वीडियो के अंदर तो दोस्ते शाट करने से पहले computer hardware and software ने माशन बनने के लिए आप इस channel को subscribe करें और subscribe होते ही bell icon पे click करना ना भूले जिससे क्या होगा कि हमारी हर नई वीडियो के uploading information आपको मिलती रहेगी तो चले दोस्तों बात करते हम wireless keyboard and mouse के बारे में तो सबसे पहले दोस्तों मैं ये बताना चाहूँगा कि wireless keyboard and mouse जब भी आप purchase करने का प्लान करें तो कभी भी आप एक सस्ते keyboard, mouse purchase करने के बारे में ना सुचें क्योंकि wireless keyboard, mouse जो होता है उसके अंदर बाद में चल करके बहुत सारी problems start होती है जैसे अगर आपने कोई low wizard का keyboard, mouse purchase किया तो उसके अंदर अकसर क्या होता है कि keyboard में ज़्यादे problems आती है कई बार कुछ keys proper तरीके से काम नहीं करेंगी कुछ keys को प्रेस करेंगे तो लगतार प्रेस होती हुई चली जाएंगी या फिर कुछ keys अलग प्रेस कर रहे हैं और text जो है अलग लिखा हुआ आ रहा है तो इस type का matching का बहुत सारे low budget वाले keyboard and mouse में आते हैं तो कभी भी जब भी आप keyboard and mouse wireless purchase करने जा रहे हैं तो उस वक्त थोड़ा सा budget बना करके चलें ताकि आप एक बहतर keyboard and mouse wireless के लिए purchase कर सकें जो काफी दिनों तक आपका साथ दे सकें तो हम सबसे पहले बात करेंगे Lositik जो की wireless keyboard, mouse में या वैसे भी ऐसे series के अंदर काफी बहतर brand है और काफी अच्छा नाम भी है तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे Lositik का Mk215 model का जो आज की रिट में market में local market में भी कहीं पर भी आपको देखने को मिल जाएगा बहुत ही जादे sell है इसका और इसका reason यह है कि यह एक छोटा keyboard है और सभी buttons इसके अंदर आ जाती है और यह जो है laptop अगरे के साथ में आप उसी bag में आप आराम से carry कर पाते हैं जैसे कि मैं काफी सालों से मैं खुद use कर रहा हूँ जो आप यह देख सकते हैं तो यह काफी अच्छे keyboard माउस माना जाता है wireless के अंदर वैसे जो है model wise जो है logitech का कोई भी आप model purchase करते हैं तो वो काफी बहतर performance आपको देता है उसके बाद जो है logitech का ही यह दूसरा model है जो full size के अंदर आता है यह model है M के 270R जो यह भी अगर आप full size keyboard लेना चाहते हैं तो आप इस model के साथ जा सकते हैं यह बहुत ही बहतर model है और जिसका price है 1674 रुपे Amazon पे आज की rate में price इसका आ रहा है और जितने भी keyboard mouse के बारे में मैं बात कर रहा हूँ इस सभी का link मैंने description में डाल रखा है आप उस पर click करके direct जो है आप purchase कर सकते हैं तो अगर आपको full size के अंदर keyboard mouse purchase करना है तो आप यह model ले सकते हैं और इसी model से मिलता जुलता यह model है MK275 यह भी full size keyboard है और यह 1690 रुपे का आएगा इसके अंदर थोड़ा सा color difference है जो आप बिल्कुल देख सकते हैं और उसके बाद थोड़ा सा advanced model MK345 है जिसका price है 290 रुपे यह थोड़ा सा advanced model है थोड़ा सा बिल्कुल full size और काफी बहतर model में आता है इसका mouse भी काफी खास होता है तो अगर थोड़ा सा standard में अगर आप जाना चाहते हैं तो आप इसे purchase कर सकते हैं बहुत ही build quality के अंदर यह keyboard mouse आता है Logitech का उसके बाद हम बात करते हैं Logitech का ही कि अगर आप laptop के साथ इस keyboard के carry करना चाहते हैं और अगर आपका हाथ बैठा हुआ है mouse pad पर अलग से mouse नहीं चलाना चाहते हैं तो इस keyboard के साथ यह mouse भी आता है mouse pad भी आता है जो काफी बहतर look में यह मिलता है और आप इसे जो है अपने laptop के साथ अपने bag में carry कर सकते हैं अलग से mouse वगरे आपको ले करके जाने की जरूरत नहीं है और इसका प्राइस है 2590 रूपे आज की rate में आ रहा है और इसका model जो है के 400 प्लस है तो इसके साथ benefit यह होता है कि आप जो है अपने laptop के keyboard को use नहीं करेंगे तो laptop का अचुरी सबसे ज़्यादे जो खराब होने वाला part होता है वो keyboard ही होता है और mouse pad होता है तो अगर आप external keyboard mouse use करते हैं तो आपका laptop जो है काफी दिनों तक किसी भी प्रकार का problem आने वाली नहीं है तो अगर आप बिल्कुल laptop की तरह use करना चाहते हैं keyboard and mouse को तो laptop का ना use करते हुए आप इस keyboard के साथ जा सकते हैं जिसके अंदर जो है आपका mouse pad भी मिलेगा और keyboard भी मिलेगा और उसके बाद हम बात करते हैं Dell की जिसका model number है KM 117 और इसका price है 1380 रुपे ये बहुत ही खास लगता है reason उसका ये है कि इसका जो keys होता है वो बिल्कुल laptop के keys की तरह ही होता है और ये बिल्कुल जो है base से उठा हुआ नहीं रहेगा इसका keys तो आप ये purchase कर सकते हैं काफी soft key में आता है तो ये भी काफी अच्छा लगता है model तो आप ये भी purchase कर सकते है और उसके बाद हम बात करते है hp का जो काफी लोग hp में विश्वास रखते है तो hp का भी ये बहुत ही अच्छा model है काफी durable है hp का hp 200 model नंबर है इसका जिसका price है 1499 यानि कि 1500 रुपे में मिल सकता है ये और काफी खुबसूरत model भी है simple है बिल्कुल भी और उसके बाद हम बात करते है Lenovo की जो बिल्कुल normal keyboard की तरह इसका model है और इसका model नंबर है Lenovo 100 और इसका price है 1174 करीब बारहुसो रुपे का ये आपको मिल जाएगा तो आप इसे भी ले सकते हैं अगर Lenovo के साथ जाना चाहते हैं तो ये बहतर keyboard आपके लिए हो सकता है इसके बाद है eyeball eyeball का ये बिल्कुल basic model है ये काफी आपके local market में भी मिल सकता है जिसका model नंबर है eyeball dashkid dude 06 और price है इसका 1115 रुपे तो आप इसको purchase कर सकते हैं अगर आप local market में भी purchase करना चाहें तो rate try करके आप purchase कर सकते हैं अगर local market में सही है तो आप वहाँ से purchase कर लें या फिर online purchase करना चाहते हैं तो आप online purchase कर सकते हैं उसके बाद eyeball में ही ये दूसरा model है जिसका model है combo i4 और इसका price है 1220 रुपे और ये बिल्कुल जो है simple है आप थोड़ा छोटा भी है आप जो है laptop अगरे के साथ bag में बिल्कुल असाली से carry कर सकते हैं और ये काफी खुबसूरत भी लगेगा तो इसलिए आप इसको भी purchase कर सकते हैं और उसके बाद जो है TVS है TVS के quality में तो कुछ कहने की जरूत नहीं है जो आप लोग जानते भी होंगे quality में number one है TVS तो इसका सबसे सस्ता ये keyboard mouse है जो 1650 रुपे का आता है और model number है इसका KB 868 तो आप इसे भी purchase कर सकते हैं काफी खुबसूरत model है ये भी और उसके बाद हम बात करते हैं mouse की अगर सिर्फ keyboard लेना चाहते हैं तो keyboard फाइदे मंद नहीं होगा जब भी आप सिर्फ keyboard लेना चाहें तो साथ में combo purchase करें ताकि उसके साथ mouse भी आपका आ जाए लेकिन कई बार लोगों को keyboard की जरूरत नहीं होती है mouse wireless रखना चाहते हैं तो आप mouse purchase कर सकते हैं अब हम बात करते हैं अगर सिर्फ आप mouse लेना चाहते हैं तो mouse में भी हम सबसे पहले बात करेंगे Logitech का ही जो best quality में मिलता है Logitech का B 170 model ये 550 रुपे का मिलेगा काफी बहतर model है काफी मजबूत भी है तो आप इसे भी purchase कर सकते हैं और उसके बात का Logitech में ही थोड़ा सा advanced model खुबसूरत model में आता है M 235 जिसका price है 599 आनि की 600 रुपे में आपको मिल सकता है और उसके बात model यही है सिर्फ color change हो जाएगा तो color wise ही हमने link दे रखा है आप बिल्कुल उसी link पर click करके direct जो है आप वो model purchase कर सकेंगे जिसका price है 599 प्राइस भी बिल्कुल वही है model भी वही है सिर्फ color अलग है और उसके बात जो है Logitech का ही यह model number थोड़ा सा advanced है जिसका model number है M 220 और इसका price है 750 रुपे तो यह gray color में आता है काफी खुबसूरत model है आप इसे भी purchase कर सकते है और उसके बात जो हम बात करेंगे Logitech थोड़ा सा heavy model की M275 जिसका price है 899 आने की 900 रुपे में मिलेगा और यह काफी खुबसूरत नजर आता है आप यह देख सकते हैं इसके figure के हिसाब से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना खुबसूरत होगा और उसके बाद और भी advance है इसके अंदर थोड़ा सा और मजबूत है M330 आप इसे भी purchase कर सकते हैं इसका price है 999 आने 1000 रुपे में यह बिलेगा और उसके बाद हम बात करते हैं यह बहुत ही खुबसूरत दिखते हैं जिसका price है 780 रुपे तो आप यह model भी purchase कर सकते हैं model wise बाकि durability लगवग लगवग सबकी same है क्योंकि Logitech brand में कुछ कहना नहीं है और जो भी brand में लेकर के आया हूँ यह बिल्कुल चुनिंदा models हैं चुनिंदा brands हैं आप इन में से किसी पर भी direct link पर click करके आप पर्चेस कर सकते हैं और उसके बाद model number बिल्कुल यही है सिर्फ color जो है white में आ जाएगा यानि कि M187 white इसका price है 780 रुपे तो आप इसे भी purchase कर सकते हैं अगर white ही आप पूछे ही है तो आप इसे purchase कर सकते हैं उसके बाद हम बात करते हैं HP X 3500 इसका price है 599 रुपे अगर आप HP का लेना चाहते हैं तो आप यह model purchase कर सकते हैं काफी खुबसूरत भी है और काफी durable भी है और उसके बाद जो है HP का 200 model number है यह भी काफी अच्छा खुबसूरत है जिसका price है 720 रुपे और उसके बाद HP का ही 200 model में ही यह color अलग है silk gold में आएगा यह काफी खुबसूरत color दिखेगा तो आप इसे भी purchase कर सकते हैं जिसका price है 660 रुपे और उसके बाद हम बात करते हैं अगर आपको slim चाहिए काफी लोगे ढूगते हैं कि laptop के back के अंदर carry वगरे करने के लिए थोड़ा slim हो जो table पे भी रखा हुआ अच्छा लगे और किसी pocket में आभी जाए laptop के bag में तो HP का यह model आप purchase कर सकते हैं Z7700 और काफी durable है बिल्कुल slim है जिसका price है 1140 रुपे तो आप इसे purchase कर सकते हैं अगर आपको slim पसंद है तो यह silver color में आएगा और उसके बाद model यही है और यह gold color में यानि कि modern gold color में आएगा और इसका price है 1050 रुपे और इसका model बिल्कुल वही है Z7300 बस modern gold color में यह आएगा तो बिल्कुल इसी हिसाब से जो है लिंक दिया हुआ है अगर लिंक से आप purchase करते हैं तो बिल्कुल यह model आपको मिलेगा और उसके बाद है आईबाल का आईबाल का यह model Frigo i7 model नमर से आता है यह इसका price से 627 रुपे आज के रिट में Amazon पे आ रहा है यह बहुत ही खुबसूरत दिखता है तो आप यह से भी purchase कर सकते हैं अगर आईबाल के साथ जाना चाहते हैं तो और उसके बाद जो है हम Dell को देखते हैं Dell में WM126 model नमर है जिसका price है 680 रुपे तो अगर आप Dell purchase करना चाहते हैं तो यह model आप पर्चेस कर सकते हैं और इसके बाद Lenovo Lenovo का यह बहुत ही खुबसूरत model है जिसका price है 780 रुपे Amazon पे आज के रिट में दिखा रहा है और इसका model नमर है N100 तो आप इसे purchase कर सकते हैं तो इतने सारे models मैंने आपको दिखाया इनमें से जितने भी model मैंने लिया हुआ है यह बिल्कुल चुनिंदा model है अगर यह आप एक बर purchase करते हैं तो काफी साल तक जो है आप keyboard mouse से बिफिकर हो जाएंगे जैसे कि 5-6 साल से मैंने Logitech का खुद personally use कर रहा हूँ और किसी भी प्रकार की problem नहीं आती है तो आप low budget में भी आएंगे तो आपको मिल सकता है काफी सारे keyboard mouse लेकिन उनके अंदर बहुत सारी problems आती है कि कुछ दिन चलने के बाद जो है frequencies change हो जाती है कुछ keys काम करना बंद कर देती है या फिर mouse काम करना बंद कर दिया keyboard काम कर रहा है keyboard काम कर दिया mouse काम कर रहा हा है तो low budget के wireless keyboard mouse के अंदर यस शारी problems आती रहती है तो इसलिए जब भी आप keyboard mouse purchase करने जा रहे हैं तो आप इस तीच का ध्यान दें थोड़ा सा बजट बना करके चलें तो इस टाइब के जितने भी keyboard mouse है उसमें से कोई भी model अगर आप purchase करते हैं तो आपको एक बहतर keyboard mouse wireless आपको मिल सकता है तो दोस्तों मैं मित करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप comment में बताएं अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ share करें दोस्तों share करना ना भूलें जिससे क्या होगा कि हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को बीना course कि यारी घर बैठे बैठे कंप्यूटर के बारे में और टेकनलोजी के बारे में जानने का मौका मिलेगा तो दोस्तों इस वीडियो में भी तक इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ तब तके लिए थैंक यू, have a nice day, bye bye